बी एस थ्री की टोन चाहिए, Alloy wheel, tyres, lamination.
Brand new bike.
So दोस्तों हिमालयन ही हिमालयन है। वेस्ट बंगाल से आए हुए हैं, दार्जिलिंग से लद्दाख जाने के लिए। इसको शाइन कहते हैं। आपकी हो B S six, B S four, B S three. आई हमारे पास चंबा से, बेंगलुरु से आए हुए हैं भैया। अब चालान ना हो क्योंकि उसमें ना कोई पटाखे बजते हैं ना कोई प्रॉब्लम आती है। हेलो royal bullet फैमिली, मैं हूं अपनों का कमल आनंद। सभी भाइयों का राम राम, अस्सलाम वालेकुम, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह, जय जवान जय किसान जय भोलेनाथ की। चिंता नहीं किसी बात की, सावन के महीने की सबको बहुत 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 बधाई। तो आज की वीडियो बड़ी विशेष, जिसके अंदर हम आपको दिखा रहे हैं legal silencers जो आप अपनी bullet में लगा के चला सकते हैं और उसके ऊपर चालान बहुत ही मतलब इम्पॉसिबल है कि कोई चालान कर जाए, क्योंकि उसमें ना कोई पटाखे बजते हैं ना कोई प्रॉब्लम आती है। और ये गाड़ी भी हमने रेडी की है जो है reborn, जो आई है चंबा से, हिमालयन रेडी की है, वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, जिसके अंदर मैकेनिकल सारे काम हुए हैं। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो और मैं आपको दिखाता हूँ क्या क्या हुआ है। legal silencers का मतलब है कि जिसके ऊपर आपके चालान ना हो। अब चालान ना हो इसके लिए हमने आपके लिए चार मॉडल्स जो हैं वो अवेल कर दिए हैं और मैं इस गाड़ी में लगा रहा हूँ। दीपक भाई खोलिए साइलेंसर, फटाफट खोलिए साइलेंसर, और हम चार मॉडल आपको सुनाएंगे और उसमें पटाखे वटाखे भी नहीं बजते हैं। तो आज की वीडियो है स्पेशल, आपको दिखाई जाएगी कि चालान से कैसे बचें अगर साइलेंसर का थोड़ा सा आपने लुत्फ लेना है तो। अब दोस्तों ये वो चार साइलेंसर्स हैं, आपकी हो B S six, B S four, B S three. अगर आप लीगल की तरफ चलते हैं कि कमल भैया चालान ना हो, तो वो मैं आपको साइलेंसर सुना रहा हूँ। सबसे पहले ये वाला साइलेंसर आप लगा के दिखाएं, क्रोम, जिसको हम रेप्लिका कहते हैं। तो मैंने गाड़ी करी ऑन और लगा दिया सेल्फ। अब इसकी टोन सुनिए दोस्तों। अब इसी का मैं आपको ब्लैक सुनवा रहा हूं दोस्तों, इसकी टोन सुनिए। ये साइलेंसर्स जो हैं दोस्तों, ये जो एक लीगल इनका एक डी बी होता है उसके अकॉर्डिंग है। अब उसके बाद ये देखिए, ये थोड़े से महंगे हैं जिसके ऊपर पार्ट नंबर प्रिंट है, और साइलेंसर ये भी बहुत बढ़िया है, इसकी भी टोन सुनवा रहा हूं। ये भी जो है लीगल ही माना जा रहा है। वाह। अब इसके अंदर क्रोम भी अवेलेबल है दोस्तों। बी एस थ्री की टोन चाहिए, बहुत बच्चे आते हैं जो ये मांगते हैं कि कमल भैया बी एस थ्री की टोन चाहिए। अब बी एस थ्री की टोन चाहिए और चालान ना हो तो ये सुनिए।
अब एक बार मैं जेन्युइन साइलेंसर भी लगा के सुनाऊंगा जिसके अंदर बिल्कुल आवाज नहीं है और इसके अंदर आवाज जो है बहुत अच्छी है। तो दीपक भाई जेन्युइन साइलेंसर लगाइए तो जिससे हमें पता चले कि डिफरेंस क्या है रेप्लिका में और इन साइलेंसर्स में। अब ये है जेन्युइन साइलेंसर और इसको भी मैं लगा के स्टार्ट कर रहा हूँ जिसमें बिल्कुल ही आवाज नहीं है। ये देखिए दोस्तों, आवाज बिल्कुल चली गई, इंजन की आवाज आ रही है, साइलेंसर में से कोई आवाज नहीं आ रही है। एक बार गाड़ी स्टार्ट पे ही जरा एक बार रेप्लिका ब्लैक लगाइए दोस्तों। वाओ। अब legal silencers के अंदर आपका शौक है कि साइलेंसर्स चेंज करना है और थोड़ी सी आवाज बढ़ानी है और एंजॉय करनी है बुलेट, तो ये वो चार साइलेंसर्स हैं। मैं प्राइस बता दूं, रेप्लिका वन ट्रिपल नाइन है और जो उससे थोड़ा सुपीरियर है वो है आपके लिए बाईस सौ रुपये का। जी हाँ, शिपिंग पैकिंग अलग है और इंस्टॉलेशन मात्र सौ रुपये है। तो उसके बाद ये देखिए, जैसे इसके अंदर हमने लगाया है बहुत शानदार साइलेंसर जिसका नाम है एक्सप्लोडर। ये गाड़ी आई हमारे पास चंबा से और ये हमने रेडी की है, आज ही आई है। और ये देखिए टोन, अब ये है एक्सप्लोडर। अब इसका ये हमने क्रोम पार्ट जो है ये पूरा बफ करवाया है। नई बाइक showroom से आई है जिसकी मैं वीडियो डाल रहा हूँ, reborn. इसमें पूरी एक्सेसरीज हो रही है चंबा हिमाचल से। और ये आप देखिए बिफोर कैसा है इसका ये पार्ट बिफोर, ये देखिए बिफोर है, अभी ये पूरा बिफोर है। अब ये आफ्टर बफिंग क्या निकल के आएगा वो मैं आपको बताऊंगा। और इसके अंदर हमने हैंडल वगैरह तो सारा फिटिंग हो चुकी है और भी सामान फिट हो रहा है। तो बने रहिए हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है royal bullet accessories world Karol Bagh. दोस्तों देखिए बिफोर और आफ्टर। अब इसके अंदर मेरा पूरा मोबाइल आपको नज़र आ रहा है और ये पूरी, ये देखिए पूरी चमक पहले कैसे थी और अब कैसी है, मैं इधर से भी आपको एक बार दिखा देता हूँ। ये पूरा बफ हो गया है, ये देखिए दोस्तों, ये देखिए, इसको शाइन कहते हैं। और अब देखिए बिल्कुल नई गाड़ी कैसे रेडी हो रही है। इसमें लेग गार्ड लगा है, इधर फॉग लैम्प की जो है एक रॉड लगी है, कल इसमें लाइट्स लगेंगी, हैंडल चेंज हुआ है, फ्रंट की सीट चेंज हुई है, बैकरेस्ट चेंज हुआ है, बैकरेस्ट लगा है और छोटा मोटा सामान रखने के लिए रियर के लेग गार्ड्स लगे हैं। ये सारा reborn के अंदर हम लोगों ने चेंज किया है। कल ये गाड़ी रेडी होकर चली जाएगी हिमाचल, तो मैं उनका भी thanks करता हूँ जो इतना प्यार करते हैं। और एक एम्बेसी से हमारे पास गाड़ियाँ आती रहती हैं, तो एक जो है हमारी परिवार की royal bullet फैमिली से एक बच्ची आई थी और उसने हमसे हिमालयन तैयार की, वो भी देखिए कैसी लगती है। दोस्तों ईज़ा आ चुकी है royal bullet accessories world पे, जिसकी है ये बाइक, और कल हमारे पास सारे मैकेनिकल काम के लिए आई थी। So Iza please come and check what we did.
Should I remove it?
Yes sure.
Brand new bike.
And main thing, the sound of your bike.
Perfect.
Anything you want to say to our subscribers, to our uh, viewers?
But thank you for the great work. I feel my bike is like brand new, so it's great. Thank you to the team. They worked hard on the on the bike.
Thank you. Thanks to you also, cause uh, you show your trust upon us. क्या क्या लगवाया आपने?
बहुत बहुत uh, काम. <laughs> So a lot of engine work and accessories.
बहुत सारा।
This is new, this is new, this is new. We installed the lights, the G P S mounts. So basically everything for adventure travel.
And saddle stays,
And this as well.
saddle stays,
Yeah. So yeah.
and your crash guard, right?
So yeah, I think the bike is ready to for me to go riding with it in India.
And uh, all the best from our side. Thank you. God bless you.
Thank you.
So दोस्तों, हिमालयन ही हिमालयन है और ये सारी गाड़ियां जा रही हैं लद्दाख। सबसे पहले मैं बता दूं, वेस्ट बंगाल से आए हुए हैं, दार्जिलिंग से लद्दाख जाने के लिए। इसमें काफ़ी सारा काम हुआ है, सैडल स्टेज लगे हैं, टॉप बॉक्स लगा है और इधर ऑयल कैप का कवर लगा है, इसमें जेरी can लगे हैं और ये फॉग लैम्प्स लगी हैं यहाँ पर। यहाँ पर अगर बात करें, जेरी can लगे हैं, फॉग लाइट लगी है, फॉग लाइट के क्लैंप लगे हैं और ये खुद भी एक यूट्यूबर है और इसके अंदर जो है टॉप बॉक्स लगा है, डबल स्लाइडर क्रैश गार्ड भी लगा है। मैं अगर यहाँ से आपको दिखाऊं, और सर्विस हुई है, ये दोनों गाड़ियाँ सर्विस हुई हैं, ये वाली भी, ये वाली भी। और इधर है बेंगलुरु से जो है आए हुए हैं भैया, हेडलाइट ग्रिल लग गई है, पीछे लद्दाख कैरियर लग गए हैं कि बैगेज को इधर उधर करने में कोई प्रॉब्लम ना आए, बैगेज तरीके से लग जाए तो राइड करने का मजा आए। ऑयल कैप का कवर लग गया है, इधर भी लद्दाख कैरियर लग गया है, डबल स्लाइडर क्रैश गार्ड लग गया है स्टेनलेस स्टील का, और साइड स्टैंड एक्सटेंडर भी लग गया है। ये देखिए दोस्तों, इसका बहुत बड़ा यूज़ है वहाँ पर जहाँ पर रेत होती है, पत्थर होते हैं या मिट्टी गीली होती है, गाड़ी स्किड नहीं करती है। आप सभी से विदा लेने से पहले मैं आपको दिखा दूं, ये है साढ़े तीन सौ सीसी क्लासिक जो अब नहीं आती है। और गाड़ी देखिए क्या रेडी की गई है, Alloy wheel, टायर्स, लैमिनेशन, ये स्विच लगाया गया है जिससे हम इसको कन्वर्ट कर लेते हैं कंपनी हॉर्न पे और यहाँ हम इसको कर लेते हैं रूट्स पे। और गाड़ी की एक बार आप देखिए वॉक राउंड क्या जबरदस्त बनी है। पीछे डाला है एक सौ दस अस्सी अठारह का टायर और बड़ा शौकीन लड़का है हमारा प्राशर भाई है और है खड़कोदा से, ये करवाना है वो करवाना है। और ये देखिए कि साइड मिरर्स के ऊपर भी छोटे मिरर्स लगवाए हुए हैं क्योंकि लॉन्ग राइड्स पे जाता है। और आप देख सकते हैं कि क्लासिक किस तरीके से तैयार होती है। ये है क्रोम तीन सौ पचास। और आज की वीडियो के लिए इतना ही, क्योंकि मैं हूं अपनों का कमाल आनंद, विदा लेता हूं। वंदे मातरम, जय हिंद, सलाम।